टेस्ट बुक लेकर आ रहा है कुछ ऐसा जो है वक्त से आगे और कल्पना से परे एक ऐसा रण जिसमें नहीं होगा कोई अस्त्र सस्त्र सवालों का होगा प्रहार जीदेगा वही जिसके पास होगा घ्यान का बंडार होंगे कई योथा जो भेदना चाहेंगे स्चक्र व्यू को करके हर चुनौती को पार होंगे पुरुस्कार अपार और जो हर चुनौती को करेगा पार उसी ही होगी जै जैकार रण भूमी है तैयार बस योधाओं का है इंतिजार नमस्कार स्वागत है आपका टैश्पुक.com में CSIR यानि सेंटरल एक्ट्रो केमिकल रिसर्ज इंस्टूट ने टेक्निकल असिस्टेंट और टेक्निशन की पोस्ट लिए एक रिक्रूट्में नोटिफिकेशन रिलीस किया है और हम इसी रिक्रूट्में नोटिफिकेशन के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं तो आए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं सबसे पहले में आपको important points पुटा देता हूँ जो हम आगे इस वीडियो में डिस्कस करेंगी तो सबसे पहले में आपको official website बताऊँगा जहां पर आप इस notification को चेक कर सकते हैं उसके बार हम जानेंगे इस notification का vacancy count, important dates, legibility criteria और salary structure उसके बार में आपको बताऊँगा इसका selection process के रहने वाला है और फिर हम चलेंगे official notification पर जहांपर हम detail में डिसकस करेंगे इस notification के बारे में चेक कर सकते हैं, vacancy की बार करें तो technical assistant की 41 vacancies है, technician की 13 vacancies है, total vacancy count है आपका 54, important dates की बार करें तो 28 अगस 2021 से registration स्टार्ट हो चुके हैं, 27 September 2021 last date है एपलाई करने की, यानि registration window आपकी एक महीने के लिए open है, age limit और educational qualification हर post लिए अलग लग रखी गई है, हम notification में जानेंगे इसकी qualification औ age limit, salary देखिए technical assistant की जो आपकी salary है, total वो लगबख 50,444 रुपए बनेगी और technician की आपकी salary 28,216 रुपए लगबख बनने बाली है, selection आपका skill test, trade test और competitive return exam के basis पर होगा, और अब मैं आपको लेकर चलता हूँ, official notification पर, तो अपने screen पर जो आप देख रहे हैं, official notification है आपर, Central Electrochemical इंस्ट्यूट ने रिलीस किया है, 28 अगसी registration स्टार्ट हो चुके है, 27 तारीक जो है, वो last date है, apply करने की 27 सेप्टेंबर, और hard copy जो है application की वो आपकी 12 October 2020 तक address पर पहुँच जानी चाहिए, post कौन सी है, technical assistant की 41 vacancies है, 35,400 basic पर रहेगी, 50,449 रुपए जो है, वो आपकी रहे की total salary, 28 साल आपकी age limit है, technician के लिए आपकी 9900 basic पर रहेगी, 13 vacancies है, 28,216 जो है वो आपकी salary बनेगी, total 18 साल आपकी age limit है, basic pay की उपर आपको जो है, hra, dearness, allowance बगरा वो मिलेंगे, इसलिए आपकी total salary जो है, वो काफी अच्छी बनेगी, अब देखिए आप़ technical assistant में कौन कौन सी position ह है, वो देख लिए देख लेते हैं, तो देखिए technical assistant में कई तरह की post है यापर, 10 post ऐसी हैं, जिसमें आपकी, का BSC chemistry से मांगा गया है, और experience आपको होना चाहिए relevant rate में, दो post ऐसी जिसमें आपके पास BSC physics सौनी चाहिए, with one time, with one year full time professional qualification और one year experience, उसके बाद, BSC microbiologically एक vacancy है, BSC bi biotechnology के लिए एक vacancy है, BSC computer science के लिए आपकी तीन vacancy है, BSC hotel management के लिए एक vacancy है, BSC mathematics के लिए एक vacancy है, BSC diploma in electronic communication engineering के लिए दो vacancy है, डिप्लोमा in electrical electronics engineering technology के लिए यहाँ पर आपकी जो है वो छह vacancy है, एक vacancy है आपकी electronic instrumentation engineering के डिप्लोमा के लिए, साथ vacancy है आपकी mechanical engineering diploma के लिए, दो vacancy है आपकी diploma in refrigeration, AC engineering के लिए, दो vacancy है आपकी diploma in civil engineering के लिए, और दो vacancy है आपकी diploma in computer science engineering के लिए, तो यह आपकी हो गई, उसके बाद technician post में देखी क्या है आपकी, तीन post है, आप 10th standard pass होने चाहिए 55% number के साथ, और आपके पास state certificate होने चाहिए relevant trade में, एक vacancy है आपकी, होना चाहिए, जो कि आप official notification में check कर सकते हैं, उसके बाद देखिए यहाँ पर आपके benefit वगएरा जो है, और general instructions है, वो आप यहाँ पर check कर सकते हैं, यह lexation क्या है, वो भी यहाँ पर दिया हुआ है, apply कैसे करना है, वो पूरा process बताया हुआ है, apply online करने कर आपको offline जो है, अपना hard copy भेजनी है इस address पर, यह देखिए आपका technical post-league क्या selection process है, OMR based आपका computer based जो है, वो exam होगा, यह देखिए आपका selection पूरा process आपकर बताया हुआ है, जो कि आप check कर सकते हैं, आपका OMR based जो है, computer based objective time, multiple choice examination होगा, 200 question आएंगे, 3 घंटे का आपको time मिलाएगा, paper 1, part 2, part 3 इस तरह से होगा, जो आप देखिए official notification डिटेल में दिया हुआ है, इसको आप check कर सकते हैं, तो जो important points इस notification के वो हमने यह आपर discuss कर लिये हैं, तो यह था recruitment notification जो Central Electrochemical Research Institute ने release किया है, technician और technical assistant की post लिये हैं, जिसमें total 54 vacancies निकली हुई हैं, और इसी notification के बारे में हमने इस वीडियो में discuss किया है, और समय समय पर जो अलगला recruitment notification लीज होते हैं, उनकी complete preparation के लिए सबसे अच्च अच्च आप्शन है, वो है यह test book pass, क्योंकि इस एक test book pass के जादा तयारी कर सकते हैं, 390 प्लस exams की, और इसमें आपको 24,000 से जादा mock test मिलते हैं, और अभी देखें, month and lifetime sale भी चल रही है, यानि 499 रुपे में आपको यह lifetime test book pass है, वो मिल रहा है, 15% का cashback मिलेगा, अगर आप मो भी क्योंकि से payment करते हैं तो, इसी के साथ इस वीडियो और इस जानकारी को हम यहाँ पर समाथ करते हैं, आप लोग अपनी exam preparation और exam latest update के लिए test book के साथ बने रहे हैं, प्रेस दा बेल आइकन फॉर आल दे लिटेश अपडेट रिगार्डिंग और exam,